तो हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में बात करते हैं क्यूपिड के स्टॉक की। क्यूपिड के स्टॉक में फिर आज अपर सर्कल लग गया है, कल भी अपर सर्कल लगा था, आज भी इस स्टॉक में अपर सर्कल लग गया है। एक ब्यूलिश मोमेंटम है और वन डे में देखें तो अभी भी इस स्टॉक में वन मंथ में 48% की गिरावट है, क्योंकि दोस्तों पहले ये स्टॉक अपने निवेशकों को बोनस भी दे चुका है और इसमें स्प्लिट भी मिल चुका है। स्प्लिट की जो रेशो है वन रेशो टेन है और जो बोनस की रेशो है वो वन रेशो वन है। फिर हम आपको यही क्लैरिफाई करना चाहते हैं, यदि आपके पोर्टफोलियो में आपकी investment में कोई इम्पैक्ट हुआ है तो थोड़ा वेट करो, वॉच करो। टू वीक्स के अंदर अंदर आपके जो बोनस एंड स्प्लिट शेयर्स हैं वो आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे। तो उससे आपको फियर में आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों हमें क्वेश्चन आ रहे हैं, सर मेरे स्टॉक कम हो गए, मेरा पोर्टफोलियो का गड़बड़ा गया है। तो ये इसमें आपको थोड़ा वेट करना होगा। टू वीक्स का पीरियड होता है जिसके बाद के आपके जो stocks हैं, आपकी जो investment है वो ठीक कर दी जाएगी, तो इसलिए थोड़ा वेट कर लो। आगे दोस्तों अब जो मेन इसका इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है इसके रिजल्ट्स। फोर्थ अप्रैल को ये Stock split दे चुका है, चलो बोनस भी दे चुका है। अब इसके नेक्स्ट जो अपडेट आएंगे वो Quarterly results हैं, क्योंकि देखो दोस्तों दिसंबर में इतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं आए थे, लेकिन अब मार्च में और फाइनेंशियल ईयर में नंबर कैसे आते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्योंकि यदि हम यहाँ पे शो करें नंबर्स, फाइनेंशियल्स, प्रॉफिट की बात करेंगे, प्रॉफिट में देख सकते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो अच्छी रिकवरी है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नंबर गिरे थे। यहाँ पे देख सकते हो दिसंबर 22 में कंपनी का जो प्रॉफिट था 10 करोड़ था और दिसंबर 23 में ये 8.86 रह गया है। लेकिन दोस्तों यदि आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखो तो लास्ट थ्री क्वार्टर से कंपनी का जो प्रॉफिट है वो बढ़ रहा है। तो अब यदि क्वार्टर फोर में भी कंपनी का प्रॉफिट बढ़ जाता है तो फिर इस स्टॉक में बड़ी ब्रेकआउट आ सकती है, क्योंकि दोस्तों जैसे ही किसी कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता है तो उसकी वैल्यूएशन भी सही होती है और उसके फंडामेंटल भी इंप्रूव होते हैं। क्योंकि अभी पीई मल्टीपल्स 135 के चले गए हैं, इंडस्ट्री के मुकाबले ये स्टॉक महंगा जरूर हो चुका है, लेकिन यदि कंपनी के प्रॉफिट में एक अच्छी रिकवरी आती है तो फिर इसकी री रेटिंग हो सकती है। लेकिन यदि प्रॉफिट के लेवल पे कोई भी नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिला तो फिर इसमें थोड़ी गिरावट भी आपको देखने को मिल सकती है। इसीलिए हम आपको कहते हैं शॉर्ट टर्म में थोड़ा अलर्ट ही रहे इस स्टॉक में, क्योंकि इसमें पहले बॉटम फॉर्मेशन भी देखने को मिला हुआ है। अब इसका जो पहला रेजिस्टेंस, अभी इसकी करंट मार्केट प्राइस 129 की है दोस्तों, इसका जो प्रीवियस रेजिस्टेंस है वो ब्रेक होता दिखाई दे रहा है। आज देखो 125 के अराउंड इसका एक रेजिस्टेंस था, वो आज ब्रेक होता दिखाई दे रहा है। यहाँ पे 125 के लेवल को ब्रेक कर रहा है। आने वाले दिनों में यदि नंबर भी ठीक रहते हैं तो फिर ये स्टॉक बड़ी ब्रेकआउट की ओर जा सकता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में तो पहले ही ये स्टॉक एक Multibagger stock है। फाइव इयर्स में 183% के बढ़िया रिटर्न्स है। अभी ये देखो स्प्लिट शो कर रहा है, तो अभी थोड़ा वेट कर लो और रिजल्ट्स की जरूर वेट कर लो। और आपका जो पोर्टफोलियो गड़बड़ा गया है स्प्लिट के कारण, बोनस के कारण, वो आपका ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा। आपको थोड़ा वेट करना होगा, टू वीक्स का टाइम देना होगा। आपके जो stocks हैं, क्योंकि दोस्तों आपकी INVESTMENT पे कोई इम्पैक्ट नहीं रहेगा। जो भी आपकी INVESTMENT सेम रहेगी और आपकी जो करंट वैल्यू है वो भी सेम रहेगी और आपकी परसेंटेज जो है returns वो भी सेम रहेगी, उस पर कोई भी इम्पैक्ट नहीं होगा। Thanks again, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक हमारे चैनल के साथ दोस्तों नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें।